उत्राखन के सिल्क्यारा की सुरंग में आगर मशीन के फसने से मज़दूरों के बाहर निकलने का इंतिसार और लंबा हो गया है अब रेस्क्यू अधिकारियों को उन विकल्पों पर विचार करने के लिए मज़बूर होना पड़ रहा है जो अभी तक नहीं अपनाए गए थे इसका असर ये हो सकता है कि रेस्क्यू पूरा होने में कई हफते लग सकते हैं रेस्क्यू ऑपरेशन के पंदरवेदेन अधिकारियों ने बाकी काम को पूरा करने के लिए मैन्यूल ड्रिलिंग या उपर से ड्रिलिंग करने का मन बना रही है अगर उपर से ड्रिलिंग की गई तो 86 मीटर तक ड्रिलिंग करनी होगी कि दिए वाज भाज कर दोट राई प्राव कि अडिथे से वूत अढ वा कर बाद ए policy जार प्राव से ANT राष्ट्रिया आप्रबंधन प्राधिकरन के एक अधिकारी के मुताबिक वर्टिकल ड्रिलिंग अगले 24 से 36 घंटो में शुरू हो जाएगी झाल